नमस्कार दोस्तों, मैं नगीना सर्मा, वोकारो गार्डेन में आप सभी का तहदिल से स्वागत करती हूँ, दोस्तों आप यहाँ पर मेरे आम के अमरूद के पौधे देख रहे हैं, आम, अमरूद, लेचे, टेको, लेवन, जो कोई भी पौधा हो, और आपने उसको खड़ी कर लाई है, नर्सरी से, या ओनलाइन परचेज किया है, तो आपके उसमें कॉमेंट आ रहे हैं, कि मेरा पौधा बढ़ी नहीं रहा है, हाला कि मैं जो यहाँ देख ला रही हूँ, उस पौधे में आप देख रहे होंगे, अच्छी गुडोत चल रही है, लेकिन आप अगर पौधे खरीद कर लाटे हो, तो पौधे में क्या कुछ खळावी होती है, या लगाने में क्या गरवड़ी रहती है, तो इस पर मैं आज आप से चर्चा ने जा रही हूँ. दोस्तों पछली बात है, कि जब मैं बात करूं आप से, कि जब आप नर्शरी से, या कहीं से भी पौधे लाते हो, तो बहुत नन्हा सा छोटा सा पौधा लेकर आपको नहीं आना है, कम से कम पौधे की मीडियम हाइट हो, तभी उसको लाया करो, पौधे को चेक कर लो, क्यों इस्ट्रोंग है या नहीं, और उसकी हाइट कितनी है, उम्र कितनी है, दोस्तों दूसरी बात है कि आप फ्रूट वाले पौधे को कभी भी छाय में नहीं लगाओ, जहां धूप होगी तभी ओ अच्छे से ग्रोथ करेगा, नहीं तो उसकी ग्रोथ भी रुख जाएगी और फ्रूट नहीं ही आएंगे, दोस्तों एक कारन ये भी हो सकता है, कि आपके पौधे की ग्रोथ अप इस तरह के इंसेक्ट और कीडे आप इहां अपने पौधे पर चेक कर लो, अगर लगता है कि कुछ कीडे लगे हुए हैं, इस तर्फ लगे हुए हैं, तो ओ पौधे को आपको इस तरह आप देख रहे हैं, सुखा कर मार देंगे, ड्राई होकर पौधा हम मढ़ कि इस तरह का अगर इंसेक्ट बगएर लगा हुआ है तो आपको इसको हटाने के लिए इस पर फंगिसाइड इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करके सबसे पहले इसका छुटकाड़ा देना है खाद बाद की बात है खाद पर भी मैं बात करूंगी लेकिन सबसे पहले इसमें जो खड़ा भी आती है पौधे में ओ मैं आपसे शेयर कर रहे हूं कि किन कारणों से आपके पौधे की गुरोथ रुख सकती है किन किन कारणों से आपके पौधे खराब हो सकते हैं दोस्तों एक बात और मुझे कहानी है कि कहीं आपने नर्सरी से पौधे को लाकर उसको बार ब बाद उसको खाद एकदम नहीं दे तीन महीने तक आपको उसमें खाद एकदम नहीं देनी हैं। दोस्तो अब मैं बात करती हूँ कि किसी किसी पौधे में नई नई ब्रांच ही नहीं आ रही है, पौधे आगे बढ़ी नहीं रहे हैं, ग्रोथ उनकी रुख चुकी है, ऐसा जब आपको दिखाई दे, तो हूमिक एसी ग्रेनुल भी मिलता है और लिक्ड भी मिलता है, तो ग् ग्राम पानी में घोल कर अपने पौधे को 15 दिन के अंतराल पर दिया करें, तो आपका पौधा ग्रोथ करना, आप देखोगे कि कितनी जल्दी इसकी ग्रोथ होती है, कितना जल्दी ये बढ़ना सुरू कर देता है, दोस्तो इस तरह से हूमिके शीड का, अगर आप अपने पौधे पर 15 दिन के अंतराल में करते हैं, अगर दो तीन महीने के अंदर आपको नए नए ब्रांच नहीं दिखाए दिये, पौधे की ब्रदी नहीं हुई, तो फिर आप कॉमेंट में जाकर हमको बताना, फिर मैं आप से और बाते शेयर करूँगी, एक बार में बहुत सार प्रदीम को रंग के भी रखे हुए हैं, ताकि हमारे पौधे पर दीमा के आकीट का प्रकोप नहीं हो, तो दोस्तों बस इसी जानकारी के साथ मैं आप लोगों से बिदा लेती हूँ, वीडियो अच्छी लगे, तो सेयर कर देना, जो कुछ भी पूछना हो, आप कॉमेंट बहुत बहुत प्यार